Hello my friends, welcome to B EduCARE. So after getting complete details about the syllabus and understanding the exam pattern, let's talk about how to get 120 marks in the respective days. अगर आपको स्ट्रेटेजी चाहिए 120 डेज की, आप प्लान कर रहे हो 100 डेज में कैसे क्रैक किया जाए, 60 डेज, इवन 30 डेज। देखो गाइस, इन रिस्पेक्टिव डेज में अगर आपको प्रिपरेशन करना है देन आपके पास एक कंप्लीट कॉन्क्रीट प्लान होना चाहिए जिसके ऊपर आप भरोसा कर सके। एग्जैक्टली क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या प्लान होना चाहिए, इन डिटेल बात करेंगे गाइस। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, जीरो से हीरो बनने तक की पूरी स्ट्रैटेजी के बारे में इन डिटेल बात करेंगे। मैं चाहता हूं कि वीडियो को एंड तक आप जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक कर दो ताकि मैं कुछ और भी कंटेंट बना सकूं, क्योंकि आप ही मुझे मोटिवेशन देते हो गाइस। सो बेस्ट बुक क्या होने वाली है, कौन सी बुक हमें मार्केट से परचेज करनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, कौन से रिसोर्सेस हमें एग्जैक्टली यूज करने चाहिए एंड ऑल्सो फ्री मटेरियल्स हमें कहां मिल सकते हैं और एग्जैक्टली क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। सो आते हैं डायरेक्ट स्ट्रेटेजी एंड प्लानिंग के ऊपर। अब मुझे पता है काफी सारे स्टूडेंट ने प्रिपरेशन ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है, उनको प्रिपरेशन स्टार्ट करके काफी दिन हो चुके रहेंगे, प्रिपरेशन ऑलमोस्ट 50% हो चुका होगा, किसी का 60% हो चुका होगा, किसी का 70% हो चुका होगा। ऐसे भी रहेंगे जिन्होंने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया है, बस जीरो लेवल तक है। सो गाइज एग्जैक्टली इस जीरो से हीरो कैसे बनना है वो मैं आपको बताऊंगा, आपको सारी चीजें मिलेगी at B EduCARE. Guys channel के साथ बने रहो, काफी सारे अपडेट्स आपको मिलते रहता है, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आ जाए hit the like button guys. So exactly कितने दिन का आपको प्रिपरेशन करना है, अब 120 डेज बाकी है। आप सोचोगे कि नहीं मैं 100 डेज का प्रिपरेशन करना चाहता हूँ या 60 डेज या फिर लास्ट 30 डेज जब रिमेनिंग रहेंगे उस समय मुझे क्या स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए। सो गाइज यहां मैं आपको ओवरऑल स्ट्रेटेजी बताऊंगा। आप जब भी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे बस इन दिनों के बीच में उस स्ट्रेटेजी को रख दो, आप इजीली 120 प्लस स्कोर कर सकते हो। सो टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर आपको क्या करना है, हार्डली इसके लिए बस आपको 10 दिन देने, कोई भी 10 दिन दो। क्यों? क्योंकि 10 दिन भी आप सिर्फ एक या 2 घंटे प्रिपरेशन करने वाले हो या मैक्सिमम 3 टू 4 आवर्स देने वाले हो। देखो गाइस, कितने भी अगर आपको इजी क्वेश्चंस आ जाए, लेकिन जब तक आप उसके ऊपर प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक वो इजी क्वेश्चंस भी आपके लिए डिफिकल्ट बन जाएगा, क्योंकि जब ऑप्शंस आएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि भाई ये चारों ऑप्शंस करेक्ट है, अब इसमें से मैं एग्जैक्टली सेलेक्ट क्या करूं। आपको चूज करना है द बेस्ट वन, वो कैसे चूज कर पाओगे? अब मैंने आपको बता दिया किस किस पर्टिकुलर सेक्शन से या टॉपिक से क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। जैसे कि अभी देख लो, सपोज कोई स्टूडेंट है, वो Teacher से बिल्कुल खुश नहीं रहता, Teacher को रिस्पेक्ट नहीं देता। सो ऐसे में Teacher को क्या करना चाहिए? उसको पनिश करना चाहिए, उसके साथ मिसबिहेव करना चाहिए, उसे एक अलग से ट्रीटमेंट देना चाहिए या फिर अलग ट्रीट किया जाना चाहिए, या फिर उसके ऊपर बिल्कुल भी कॉन्सेंट्रेशन नहीं करना चाहिए पढ़ाई के मामले में, या फिर उसका जो बिहेवियर है उसे अवॉइड करना चाहिए। अब इसका आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। अब बात करते हैं मेंटल एबिलिटी को लेकर। So guys, break and rule, अंग्रेजों ने क्या काम किया था? ब्रेक एंड रूल, आप राज कब कर पाओगे? जब सामने वाले को आप तोड़ोगे। भाई मेंटल एबिलिटी बड़ा सेक्शन है, काफी सारे टॉपिक्स है इसमें, इसे बस ब्रेक करना आना चाहिए। कैसे ब्रेक करोगे मैं आपको बताता हूं।
Today and tomorrow, हम कहते हैं ना कि भाई कल कभी नहीं आता, भाई कल आता है लेकिन वो आज बन जाता है और हमें पता ही नहीं चलता, और दूसरा दिन वापस फिर कल बन जाता है। मेरे लिए जो कल है, कल के दिन वो वापस आज हो जाएगा। सो गाइज हमेशा ध्यान में रखना है, हर दिन आपके लिए एक नई रोशनी की किरण बनकर आती है। भाई अब आप अगर उसे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो तो भाई उजाला तो सबके लिए है, कोई ना कोई मौके का फायदा उठा देगा। आज प्रेजेंट में आप कितनी मेहनत करते हो उसकी वैल्यू है, ये टुमारो वापस आपका आज बनकर आ जाएगा। सो पिक वन टॉपिक, जैसे कि समझ लो डायरेक्शन आपने ले लिया, रीड इट लाउड, जो भी आपके Books में है, जो भी आप मटेरियल यूज कर रहे हो या फिर नोट्स है, रीड इट लाउड। पहले तो जोर से बोलना सीखो, क्वेश्चन के टाइप क्या है वो ध्यान में रखो। देखो गाइस, अब डायरेक्शन की बात कर लूं, काफी सारे क्वेश्चन के टाइप आएंगे। एक बताएगा कि भाई आप कितने किलोमीटर दूर हो या फिर कितने मीटर दूर हो। एक क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई आप कौन से डायरेक्शन में हो, ठीक है, साउथ में हो, साउथ ईस्ट में हो, नॉर्थ में हो या नॉर्थ ईस्ट में हो। मेथड्स कैसी होती है वो आपको जानना बहुत जरूरी है। उसके बाद शॉर्टकट ट्रिक्स, क्योंकि ये हेल्प करेगा आपको वो सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए, क्योंकि अगर अटेम्प्ट ही नहीं हुए देन गाइस मार्क्स नहीं आने वाले। नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है, ये सबसे प्लस पॉइंट है हमारे लिए, ठीक है। सो जो भी आप टॉपिक स्टार्ट कर रहे हो उसके ऊपर खुद के नोट्स बनाना चालू करो। फिर दूसरे दिन आपको क्या करना है, उसके ऊपर करनी है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस आपने अच्छी तरह से कर ली, फिर उसके बाद में आपको टेस्ट देना है। और गाइज हमारे पोर्टल पे काफी सारे टॉपिक टेस्ट आपको मिल रहे हैं, उन टॉपिक टेस्ट को आप अटेंड कर सकते हो। हर एक टॉपिक टेस्ट में आपको कंप्लीट एनालिसिस मिलने वाला है। एक टॉपिक टेस्ट दे दिया, उसका एनालिसिस करो, इवैल्यूएशन करो कि भाई एग्जैक्टली मैं किस पर्टिकुलर सेक्शन में या किस पर्टिकुलर टॉपिक के कैसे क्वेश्चन टाइप में मैं फंस रहा हूं। सो, उसके लिए वापस आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस कर ली, वापस टेस्ट, एनालिसिस, इवैल्यूएशन, और अब करना हमें रिपीट, डोंट स्किप। देखो गाइस, इस प्रोसेस में अगर आपने कुछ भी मेथड स्किप कर ली तो भाई वापस उसके ऊपर नहीं बैठ पाओगे। सो, आज नहीं हो पाया कोई बात नहीं, कल के ऊपर जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो प्रैक्टिस के पहले वापस उस टॉपिक को थोड़ी देर के लिए वापस रीड करो। देखो गाइस, कोई नहीं देखने वाला कि भाई आप प्रिपरेशन कैसे कर रहे हो, अपने आप से लॉयल रहो। वही मैं बात करूं जनरल अवेयरनेस को लेकर, then guys let's go with the flow. General awareness part time to time change होता रहता है और यह सबसे बड़ा एग्जाम्पल है करंट अफेयर्स। 2022 के करंट अफेयर्स आपके किसी काम के नहीं, 2023 के ही पढ़ने पड़ेंगे। 2025 में एग्जाम देने वालों के लिए 2024 का ही पढ़ना पड़ेगा, चेंज होगा। लेकिन करंट अफेयर्स के साथ आपका स्टैटिक जीके भी थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है, क्योंकि जो रिसेंट न्यूज करंट अफेयर्स में है वही आपके स्टैटिक जीके के फॉर्म में आ जाएगी। So always remember, let's go with the flow. कैसे? सपोज वर्ल्ड कप चल रहा है, अब वर्ल्ड कप 2023 सपोज इंडिया जीत जाता है, और जीतना ही चाहिए, एंड सेम उसी के ऊपर क्वेश्चंस बन गया कि भाई इंडिया ने फर्स्ट वर्ल्ड कप कब जीता था, तो 1983। ये हो गया स्टैटिक जीके, ये हो गई आपकी करंट न्यूज। डेली क्या करना है और वीकली क्या करना है, न्यूज़पेपर रीडिंग की एक अच्छी सी हैबिट बना लो, हाईलाइटर्स ध्यान में रखो, पिक 10 न्यूज, डेली के 10 न्यूज कोई भी पिक कर लो। उसके बाद ये सोचना है if me then X Y Z, यहां अगर मैं होता तो मैं क्या क्या करता।
देखो गाइज, आप अपना एग्जाम्पल लोगे तो आपको वो चीज़ हमेशा याद रहेगी। आपको ध्यान में रखना है यार मोदी जी ने ये पॉलिसी लॉन्च की है, ये पॉलिसी की ये फायदे हैं। आपको तुरंत ये करना है कि भाई ये पॉलिसी अगर मैं लॉन्च करता तो इसमें एडिशनली दो पॉइंट मैं और ऐड करता, आपको अब वो याद हो जाएगी क्योंकि आपने दो एडिशनल पॉइंट आपके खुद से मन से बनाए हैं। वीकली प्लान क्या होना चाहिए आपके लिए? मंथली जीके, हर वीक में आपका एक मंथ का जीके हो जाना चाहिए और जीके को लेकर काफी सारे वीडियो है हमारे चैनल पर, आप वो देख सकते हो। वन टॉपिक, सपोज जैसे आपने हिस्ट्री ले लिया तो वीकेंड पर एक टॉपिक आपको उठाना है, उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है, खुद के नोट्स बनाओ, प्रैक्टिस करो, टेस्ट दो, वापस रिपीट करो। और गाइस आपको ये ध्यान में रखना है करंट अफेयर्स, हालांकि एग्जाम में कहते हैं कि भाई 12 मंथ्स का करंट अफेयर, फिर भी आपको क्या फोकस करना है, जैन फेब सीरीज वाइज ही चलना है। ऐसा नहीं कि फेब तक आ गए डायरेक्ट आप अप्रैल में आ गए या फिर डायरेक्ट आप दिसंबर पे आ गए। फ्लो वाइज जाओ, फ्लो वाइज जाओगे तो एक पैटर्न होता है गाइस, उससे चीजें बराबर आपको याद रहती है। जैन फेब हो गया, दिसंबर तक आ जाओ, जैन फैब वापस कर लो। ये जैन फैब आप स्किप कर सकते हो, लेकिन एग्जाम के पहले जैन फैब बिल्कुल स्किप मत करो गाइस, क्योंकि यहां अगर कोई रिसेंट करंट न्यूज आ गई, काफी फेमस हो गई, तो उसके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये हमेशा ध्यान में रखना है। अब काफी सारे स्टूडेंट कहते हैं कि सर याद नहीं रहता, याद क्यों नहीं रहता? मुझे बताओ गाइस, कभी आप कहीं रेस्टोरेंट में खाना खाने गए हो और आपको अचानक से याद आ जाए यार ये सेम डिश मेरी मम्मी बनाती है, या ऐसा ही टेस्ट मैंने कहीं और भी महसूस किया, ये क्यों याद आता है? ये टेस्ट बड होते हैं, वो कभी नहीं भूलते, आपका दिमाग कभी नहीं भूलता कि आपने वो चीज से गो थ्रू किए हो, अनलेस एंड अनटिल वो चीज जब आपके सामने ना आ जाए। सो ये होता है एक्सपीरियंस, फील किया है। सो वैसे ही आपको पढ़ाई कर, आपको पढ़ाई ऐसे करनी है, जितनी प्रैक्टिस करोगे गाइज आप परफेक्ट बन जाओगे। प्रैक्टिस की है तो वो चीज वापस आपको रिकॉल होगी, याद होगी। अब इंग्लिश को लेकर आपको क्या करना है, so just a language, first of all mind में ये फिक्स कर दो, English is just a language. काफी सारे स्टूडेंट Marathi मीडियम के भी होने वाले, मैं उनको भी यही स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ गाइस कि आपको क्या करना है। अगर आप इंग्लिश के लिए दे रहे हो तो भी आपको यही ध्यान में रखना है, it is just a language. क्या करना है आपको, सेम डेली क्या करना है, न्यूज़पेपर रीडिंग, हाईलाइटर्स पे फोकस करो, उसमें से वर्ड्स ढूंढो, वर्ड्स के मीनिंग पता करो, अपने रीजनल लैंग्वेज में भी मीनिंग पता करो एंड इवन इंग्लिश लैंग्वेज में भी उसका मतलब पता करो, तब आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली इसका मीनिंग क्या है। और बोलना सीखो गाइस, स्पीक it loud. जितना आप बोलोगे, जो मैंने कहा है आप बोलोगे तो क्या होगा, आपके कानों तक पड़ेगा, और आपके कानों तक पड़ गया तो इसका मतलब आपके माइंड में फिक्स हो गया। अब आपकी आंखें उस वर्ड को हर जगह यूज कर सकती है, मतलब आपको सिचुएशन का पता होकर आप उस वर्ड को यूज करोगे। बोलेगा कौन? आपकी जुबान। तो कब स्टार्ट होगा? जब आप स्पीक it loud, जब जोर से बोलोगे। सो वीकली क्या करना है, दो आरसी आपको पिक करनी है, द हिंदू न्यूज़पेपर पर सब्सक्राइब कर लो, आपका ईमेल आईडी मेंशन कर दो वहां, आप भले एक्सेस ना लो लेकिन आपको कुछ आर्टिकल्स मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम, उन आर्टिकल्स को रीड करो। ग्रामर बेसिक लेवल तक देना है, वोकैब आपका न्यूज़पेपर से काफी अच्छा बन जाएगा, टेस्ट देते रहो और उसके बाद रिवीजन। सो ओवरऑल गाइज ये आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। अब आप इनको अपने रिस्पेक्टिव डेज में ऐड कर सकते हो। आप भाई थर्टी डेज का प्रिपरेशन कर रहे हो, कोई बात नहीं, मंथली मैंने जीके एक बताया है, एक के बदले आप चार कर लो। सिक्सटी डेज करना है तो चार के बदले दो कर लो। हंड्रेड डेज, वन ट्वेंटी डेज के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, मंथली एक ही जीके करो। ठीक है गाइस, सो प्रिपरेशन इस तरह से करना है। खेलो कूदो सब कुछ करो, लेकिन प्रिपरेशन में देरी बिल्कुल नहीं करनी है, बस स्टार्ट करो। एक बार स्टार्ट हो गया देन आप उसको आगे तक भी बढ़ा सकते हो, रोक भी सकते हो, जंप भी मार सकते हो, रिवर्स भी आ सकते हो, लेकिन स्टार्ट नहीं किया देन गाइस कुछ भी नहीं कर सकते। सो, अब बात करते हैं books and resources. Exactly free material कहाँ मिलेगा उसके बारे में बात करेंगे। सो वेरी फर्स्ट वन, अगर आप टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए देख रहे हो तो अरिहंत की एक बुक आती है teaching aptitude and attitude test, जिससे आपका टीचिंग एप्टीट्यूड काफी अच्छा बन सकता है। दे आफ्टर आप Maharashtra B.Ed CET preparation के लिए आर गुप्ता की एक बुक है वो यूज कर सकते हो, अरिहंत की एक बुक है, कंप्लीट सारे syllabus इसमें कवर्ड है, वो भी यूज कर सकते हो। और अगर आप Marathi मीडियम में दे रहे हो देन विद्या भारती की B.Ed प्रवेश परीक्षा संपूर्ण मार्गदर्शक करके बुक है, इसको आप यूज कर सकते हो। डॉक्टर बृजमोहन दायमा ने ये बुक बनाई है, बहुत अच्छी बुक है गाइस। उसके बाद इंग्लिश सेक्शन के लिए खासकर वर्ड पावर मेड इजी, आप इनके पेपर बैग भी ले सकते हो, अमेजोन पर मिलता है, फ्लिपकार्ट पर मिलता है, पेपर बैग भी ले लो, इसका प्रिपरेशन करो guys. Daily half an hour at least thirty minutes इस बुक को दो। आप इस बुक को अगर रोज पढ़ोगे तो आपका वोकैब काफी अच्छा हो जाएगा एंड आपका जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पार्ट है वो भी काफी स्मूथ तरीके से हो जाएगा, क्योंकि आपको एक हैबिट बन जाएगी। इसमें काफी सारे टेस्ट हैं, वो टेस्ट आप दे सकते हो, टेस्ट का एनालिसिस भी देख सकते हो। एक वर्ड के बदले आपको काफी सारे रूट मिलेंगे, यानी अगर आपने रूट पता कर लिया तो उस रूट से बने हुए सारे वर्ड्स आप पता कर सकते हो। सो, बहुत अच्छी बुक है गाइस, मैं सजेस्ट करूंगा कि ये बुक आपको जरूर पढ़ना चाहिए, चाहे कोई भी एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो या नहीं भी कर रहे हो तो भी ये नॉर्मन लुईस की जो बुक है guys word power made easy, ये जरूर पढ़नी चाहिए आपको। अब बात करते हैं रिसोर्सेज को लेकर। सो आप स्कोर बूस्टर टेस्ट पैक है हमारा, वो यूज कर सकते हो, जिसमें आपको हंड्रेड टॉपिक वाइज टेस्ट मिलने वाली है, five full length mock test मिलने वाली है, प्लस करंट अफेयर्स को लेकर भी टेस्ट मिलने वाला है, ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है विद इंस्टेंट रिजल्ट और एनालिसिस आपको मिलने वाला है। सो ये पैकेज को आप ऑनलाइन विजिट करके देख सकते हो क्या एग्जैक्टली इसमें कंटेंट होने वाले हैं। उसके बाद अगर आपको Self Preperation करना है देन फुल कोर्स एक पैकेज है, उसका एक्सेस आप ले सकते हो, जहां आपको फिजिकल मटेरियल भी मिलने वाले हैं, दैट मीन्स कंप्लीट बुक मिलने वाले हैं। और गाइज ये जो बुक रहने वाली ना, ये पूरी सेक्शन वाइज बुक रहेगी, वन एंड ऑल नहीं रहेगी, आपको सेक्शन वाइज बुक रहेगी, एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए एक पर्टिकुलर बुक। उसके बाद आप वीकली करंट अफेयर्स के फ्री वीडियोस हमारे चैनल पर देख सकते हो। सो करंट अफेयर्स को लेकर बिल्कुल चिंता नहीं करनी है गाइस, वीकली जीके के वीडियोस देखते रहो, वहां से आपके काफी सारे करंट अफेयर्स कलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप अगर वन ईयर करंट अफेयर्स के न्यूज हाईलाइट्स जो है उसका भी एक्सेस ले सकते हो, आप चाहे किसी भी एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो। और इसका एक्सेस जो होने वाला है गाइस, ये टिल एग्जाम डेट तक रहने वाला है। सो ओवरऑल गाइस, जैसे कि मैंने कह दिया कि आपको द हिंदू पेपर उसे रीड करना है, इसका आप एक्सेस भी ले सकते हो। बस द हिंदू ई पेपर पर आप विजिट करो, वहां सब्सक्राइब कर लो बस चैनल को, वो भी आपको आर्टिकल भेजते रहेंगे आपके ईमेल आईडी पर, उन आर्टिकल को भी पढ़ोगे आप, वहां से भी काफी कुछ पढ़ सकते हो। और काफी सारे strategy videos with respect to section wise अभी भी चैनल पर आने वाले हैं गाइस, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।
और हाँ, अगर प्रिपरेशन करना है देन गाइज आप हमारे साथ ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हो, आप हमारा क्लासरूम प्रिपरेशन भी ज्वाइन कर सकते हो at Dombivli, Ghatkopar and Dadar. Recorded lectures, test series, mock, books and e books, doubt class, mentorship, guidance, motivation यहाँ सब मिलने वाला है। There will be separate batch and you will get a free counselling session from I expert. So जो भी डाउट्स है गाइस आप इन नंबर पर मुझे पूछ सकते हो। Don't forget to download our app, जहां आपको फ्री मॉक भी मिलने वाला है और कुछ फ्री रिसोर्सेस मिलने वाले हैं। काफी सारे वीडियोस हैं, आप उन वीडियोस को देख सकते हो। उसके बाद डिसाइड कीजिएगा इस कैसे प्रिपरेशन करना है आगे। For all the updates and notifications follow us on YouTube, Facebook, Insta and Telegram. That's all guys, all the best for your career. See you in the next video.